नमस्कार दोस्तों, स्वागत करती हूँ आप सभी का शिक्षा प्रवाह में। तो दोस्तों, आप सभी को पता है कि नाइन्थ और इलेवेंथ का रिजल्ट आ गया है, आप लोगों ने देख भी लिया है। नाइन्थ वाले बच्चे टेंथ में आ गए हैं और इलेवेंथ वाले बच्चे ट्वेल्थ में आ गए हैं। आपके दिमाग में अब एक ही प्रश्न है, वो ये कि हमें स्कूल कब से जाना है, हमारी क्लासेस कब से लगेंगी। तो आपके इसी क्वेश्चंस का आंसर मैं लेकर के आई हूँ इस वाली वीडियो में। तो इस वीडियो में आप लोग देखेंगे डायरेक्टरेट ऑफ एजुकेशन का एक circular, जिसके अंदर आपकी क्लासेस जो कि सेशन 22-23 में लगने वाली हैं उसकी डिटेल है। तो बेटा, शिक्षा प्रवाह पर अगर आप पहली बार आए हैं, आपने अभी तक भी मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, तो सबसे पहले आप शिक्षा प्रवाह को सब्सक्राइब कर लें, जिससे कि इस तरह की अपडेट्स आपको मिलती रहें। इसके अलावा आपकी मार्किंग स्कीम, आपकी answer keys, syllabus, practice paper, model test paper, ये सब भी आपको शिक्षा प्रवाह में देखने मिलेंगे। तो बेटा छः और छः पाँच तारीख का ये circular है, छः मई का, जिसके अंदर सेशन 2022-23 की क्लासेस के बारे में टेंथ और ट्वेल्थ की गवर्नमेंट यहाँ पर बता रही है। तुम लोगों को पता है कि दिल्ली के जो स्कूल हैं वो 100% कैपेसिटी के साथ खुल चुकी हैं, यानी कि सभी बच्चे इन दिनों क्लासेस में आ रहे हैं। तो नौ मई से जो सेशन है टेंथ एंड ट्वेल्थ के लिए 2022-23 वाला खुल रहा है, ठीक है, यानी 100% कैपेसिटी के साथ 9 मई से टेंथ और ट्वेल्थ क्लास के जो स्टूडेंट्स हैं उनकी क्लासेस लगनी शुरू हो जाएंगी। कहीं कहीं पर नहीं हो सकता है, जैसे कुछ स्कूलों में कोविड की वजह से वहाँ पर कोई स्कूल मतलब कोविड के नॉर्म्स में आ रहा है, वहाँ पर केसेस ज़्यादा हैं, वहाँ पर कुछ बच्चे अल्टरनेट डेज़ में बुलाए जा रहे हैं या किसी दूसरी समस्या के कारण वहाँ पे बच्चे अल्टरनेट आ रहे हैं या फिर नहीं आ रहे हैं, तो वो एक दूसरी सिचुएशन है। लेकिन 9 मई से ऐसे टेंथ और ट्वेल्थ के लिए स्कूल खुल रहे हैं। आप लोगों की टेंथ और ट्वेल्थ की क्लास लगनी सेशन 22-23 की शुरू हो रही हैं, ठीक है। आ, कुछ अलग आ, ये आपकी जो इससे पहले आप लोगों ने सुना होगा ना, ऐसे समर summer vacation में ऐसे क्लासेस होती थी, तो ये वही चीज़ है। इसके अंदर आपकी कोहर्ट वाइज क्लासेस लगेंगी और वो पीरियड आपका होगा 9 मई 2022 से लेकर 15 जून 2022 तक का। तो यहाँ पर दो कोहर्ट्स में बच्चों को रखा गया है, तो cohort first and cohort second. तो आप लोगों का एक नॉर्मल सा जजमेंट किया जाएगा, आप में से कुछ बच्चों को कोहर्ट फर्स्ट में रखा जाएगा और कुछ बच्चों को कोहर्ट सेकंड में रखा जाएगा और उसके अकॉर्डिंग आपकी क्लासेस लगनी शुरू होंगी। आपका जो फेज़ वन होगा आ, क्लासेस का, वो होगा 9 मई 2022 से लेकर के 31 मई दो हज़ार 2022 तक, ठीक है। और जो आपका सेकंड पेज होगा वो होगा आपका 1 जून 2022 से लेकर के 15 जून 2022 तक। तो 31 मई तक तो आपके साथ कुछ और बच्चे भी आते जाएंगे, यानी कि जो compartment वाला एग्ज़ाम देंगे वो लोग भी आ, पास होकर के आपकी Classes में आ जाएंगे और फिर इसके बाद 1 जून से आपकी प्रॉपर Classes हो जाएंगी। इसके अलावा इसके बारे में अगर थोड़ी सी जानकारी आपको दी जाए कि इसके इस बीच आपको कराया क्या जाएगा, तो बेटा आपका देशभक्ति और ईएमसी का पीरियड होगा, डेली पीरियड होगा। आप लोगों ने इससे पहले भी ईएमसी एंड देशभक्ति पढ़ाई ही है अपनी क्लास में, तो ये होगा आपका। और इसके अलावा आपके दो सब्जेक्ट पीरियड डेली लगाए जाएंगे, 45 मिनट के होंगे, ठीक है। और दो पीरियड आपके पर वीक में ऐसे लाइब्रेरी के लिए लगाए जाएंगे। तो मेनली आप लोगों के लिए जो जानकारी थी वो यही थी कि cohort first and cohort second में इस तरह से आप लोगों की क्लास लगेंगी, जो लगेगी 9 मई से लेकर के 15 जून तक, ठीक है। डेली की एक Classes आपकी ईएमसी एंड देशभक्ति की होगी और दो सब्जेक्ट आपको इस बीच पढ़ाए जाएंगे। तो आशा करती हूँ बच्चों वीडियो आपको अच्छी लगी होगी, यूज़फुल रहेगी आप लोगों के लिए। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आती है तो मेरी वीडियो को लाइक करना, दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें और चैनल को भी सब्सक्राइब ज़रूर कर लें और बेल आइकन भी प्रेस कर लें, जिससे कि आपको मेरी वीडियोस के नोटिफिकेशन मिलते रहें।